जय हिंद all CDS aspirants, I hope आप सभी अपनी तैयारी को एक फाइनल टच अब तक दे चुके होंगे और आप सभी को पता है 120 क्वेश्चंस आने वाले हैं इंग्लिश पेपर में। सो CDS exam में सबसे ज़रूरी है स्टूडेंट्स स्टैमिना बना करके रखना, अपने आप को मेंटली रेडी रखना कि आप बहुत सारा कंटेंट रीड करने वाले हैं। CDS exam में वोकैबुलरी काफ़ी इजी स्तर की आती है, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस नहीं रहते हैं और पिछले साल वोकैबुलरी में चेंजेस भी हुए थे, सिनोनिम्स एंटोनिम्स की संख्या में चेंज था, तो इस बार भी कोई भी प्रोबेबल चेंज हो सकता है। सो बस टिप्स में मैं यही कहना चाहूँगा कि सबसे इंपॉर्टेंट है CDS एस्पिरेंट्स के लिए कि वो मेंटली रीडिंग करने के लिए रेडी हो और उस रीड किए गए कंटेंट में इंपॉर्टेंट फैक्ट्स एंड फिगर्स जो कि क्वेश्चंस में पूछे गए हैं उनको आप रिलेट कर पाएँ। इसके लिए प्रॉपर नींद ले और अपना जो रिवीजन सेक्शन है केवल आप उसी को ऑन रखें। न्यूज़पेपर रीडिंग जैसा कि मैंने डे वन से सजेस्ट किया हुआ है, आप अभी तक कंटिन्यू करते आ रहे होंगे तो अब भी आप उसे कंटिन्यू रखें। उसी तरह से अपना रूटीन शुरू करें, जैसा आप मॉर्निंग में दो, एक दो पैराग्राफ्स आप ज़रूर पढ़ते हैं, उनको आप रीड करें। आपकी अवेयरनेस, जो डिफेंस अवेयरनेस है, जो आपकी जनरल अवेयरनेस है, वो इस CDS English में काम आने वाली है, क्योंकि इस पेपर में बहुत से क्वेश्चंस रीजनिंग एबिलिटी पे बेस्ड होते हैं, जनरल अवेयरनेस पे बेस्ड होते हैं। मतलब जस्ट आपको ये बताना होता है कि क्या इसमें फिट आंसर होगा। पैसेजेस S1, S6 वाले सेंटेंसेस जिनको आप जंबल्ड सेंटेंसेस कहते हैं और जंबल्ड पैराग्राफ, राइट। तो इन तीनों सेगमेंट में ये तीन मेजर ऐसे सेगमेंट हैं जिनमें आपको कंटेंट रीडिंग के लिए मिलेगा। सो तीन पैराग्राफ आपके पास आने वाले हैं एंड हर पैराग्राफ में लगभग फोर टू फाइव क्वेश्चंस आने वाले हैं। सो बी रेडी, लगभग पंद्रह क्वेश्चन आप इससे रिलेटेड करने वाले हैं। इसके बाद दस आपको सेंटेंस मिलेंगे जिसमें एक सेंटेंस को P Q R S form में ब्रेक किया गया होगा और एस वन एस सिक्स वाले सेंटेंसेस मिलेंगे। तो पहला जो असाइनमेंट CDS एस्पिरेंट्स का होता है वो आप रीडिंग सेगमेंट को दें। पहला प्रायोरिटी जो आपका फोकस है वो आपका रीडिंग सेगमेंट में हो, क्योंकि जब ये पूरा सेगमेंट आपका बेस्ड है नॉलेज पे, तो जो आपका एक्सपीरियंस है वो आपका काम आने वाला है paragraph, jumbled sentences and S one S six वाले सेंटेंसेस में, फिल इन द ब्लैंक्स में काम आने वाला है। ये पूरा सेगमेंट आप सबसे पहले करें क्योंकि उस समय आप रिलैक्स्ड होंगे, आपका माइंड आसानी से उसे रीड करके प्रोसेस करके आपको सही आंसर देगा। You must analyse, realise and finalise. So ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप रीडिंग बहुत अच्छे से करें और पहले ही इन क्वेश्चंस को कर लें, क्योंकि ये सारे क्वेश्चंस आपके एक्सपीरियंस पे आधारित हैं, जो आपने अभी तक लैंग्वेज का एक्सपीरियंस लिया है उस पर आधारित है। अब बात करते हैं उन क्वेश्चंस की जिनमें आपका सीधा-सीधा नॉलेज चाहिए, और ये क्वेश्चंस बहुत समय नहीं लेते हैं। ये क्वेश्चंस आसानी से सॉल्व हो जाते हैं क्योंकि आपको जस्ट अपने नॉलेज को अप्लाई करना है, और ये क्वेश्चन है वोकैबुलरी के। अब आप इन क्वेश्चंस को कर सकते हैं। लकली आपके पास एक नया सेक्शन है जिसमें आपको प्रीपोजिशन फाइंड आउट करके प्रीपोजिशन आपको बतानी होती है कि कौन सा प्रीपोजिशन आपका, अ, वहाँ पर आएगा ब्लैंक में। आपको ग्रामर भी एक अच्छे स्तर पे पूछी जाती है, तो पार्ट्स ऑफ स्पीच की पहचान क्या है, नॉलेज ओरिएंटेड सेगमेंट है जिसमें आपको पार्ट्स ऑफ स्पीच पहचानना होगा। दिया गया वर्ड नाउन है तो कौन सा नाउन है ये भी आपको पता करना होगा। तो मेरा एक सजेशन है कि एग्जाम से पहले जितने भी टर्म्स हैं उनको आप अच्छे से पढ़ लें, क्योंकि जनरली, अ, जब आप प्रिपेयर कर रहे होते हैं तो ये टर्मिनोलॉजी आपके माइंड में नहीं रहती है। जैसे इनडेफिनिट प्रोनाउन क्या है, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन क्या है, आपको पता होना चाहिए कि मटीरियल प्रोनाउन, मटीरियल नाउन हम कैसे रिकॉग्नाइज करते हैं, अब्स्ट्रैक्ट नाउन सबसे इंपॉर्टेंट होने वाला है, कलेक्टिव नाउन सबसे इंपॉर्टेंट होने वाला है, ट्रांजिटिव वर्ब क्या है, इनट्रांजिटिव वर्ब क्या है। तो ये जो ऐसे टर्म्स हैं, राइट, रेगुलर वर्ब क्या है, इरेगुलर वर्ब क्या है, ये सारे टर्म्स आपके पार्ट्स ऑफ स्पीच वाले सेगमेंट में काम आने वाले हैं। एग्जाम से पहले इसका रिवीजन जरूरी है। सो स्ट्रैटेजी आपकी यही होनी चाहिए कि पहली प्रायोरिटी रीडिंग सेक्शन, क्योंकि वहाँ पे मुझे काम आएगा मेरा एक्सपीरियंस, दूसरी प्रायोरिटी वोकैबुलरी और तीसरी प्रायोरिटी ग्रामर। इस लेवल पे आप क्वेश्चन सॉल्व करें, पूरा पेपर आप आसानी से सॉल्व कर लेंगे। थकना मना है, इसलिए अपनी एक्यूरेसी और अपनी एफिशिएंसी को मेंटेन करने के लिए एक दो मॉडल टेस्ट पेपर ज़रूर सॉल्व करें। अभी आपके पास समय है और उस मॉडल टेस्ट, अ, पेपर के एक्सपीरियंस के बेसिस पे आपका एक्चुअल एग्जाम का पैटर्न बेहतरीन होने वाला है। सो स्टूडेंट्स, इन tips को आप फॉलो करें और अगर आपको कोई और भी क्वेश्चन पूछना है, कोई भी बात आपके मन में है तो ज़रूर मेरे से शेयर करें। CDS एक ऐसा एग्जाम है जो एक मैच्योर्ड, अ, लेवल पे, मतलब इसमें अपीयर होने वाले candidates का जो बौद्धिक क्षमता है, साथ ही साथ उनका जो मैच्योरिटी लेवल है वो, अ, अदर एस्पिरेंट्स की तुलना में बेहतर होता है। तो ये एग्जाम भी कुछ उसी तरह से कंडक्ट कराया जा रहा है। इस एग्जाम की एक्सपेक्टेशन को समझें, इस एग्जाम के ऑब्जेक्टिव्स को समझें, आपको CDS exam की क्लैरिटी और उसमें अपीयर होने का जो तरीका है वो बेहतरीन समझ में आएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि आप रिलैक्स्ड रहें, बहुत ज़्यादा प्रेशर ना लें। इसके लिए गोल ओरिएंटेड ज़रूर रहें, लेकिन अपने मन में नेगेटिव आइडियाज़ मत लाएं, राइट।
This is exam for you and you just need only one seat to be the right candidate for this career. So just focus on that particular thing. Rest other things, just leave it. God is with you. Your blessings of parents, teachers, they are with you. So why to worry? Just to focus on your goal. With these best wishes, do share your experience of exam. हम लोग आप सभी के लिए जो आंसर कीज हैं वो भी शेयर करेंगे जल्द ही। सो, एग्ज़ाम का एक्सपीरियंस आपका अच्छा होने वाला है। बहुत बहुत शुभकामनाएं टीम centurion की तरफ से, और मैं मिलूंगा आपसे पोस्ट एग्जाम। जय हिंद, जय भारत।
सन 2022 में भारत में सर्वाधिक सिलेक्शन देने के बाद अब सन 2023 में बारी है अपने ही रिकॉर्ड को तोड़ने की। आप भी बन सकते हैं हमारे इस कारवां का हिस्सा, हमारी ऐतिहासिक कामयाबी का हिस्सा। आज ही संपर्क करें हमारे ऑफिशियल नंबर पर और ज्वाइन करें Centurion Defence Academy.